तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में दिखाया था कैसे आप e pan card का digital signature को वेरिफिकेशन करेंगे, वो भी कंप्यूटर या लैपटॉप से। तो इसमें जो कमेंट आया है, जो प्रॉब्लम मेरा दोस्त लोगों ने फेस किया है, तो मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ। मिस्टर मनीष चौधरी ने बोला मोबाइल से कैसे करे bro solve this problem. Mister Abhi music ने बोला सर मोबाइल से हो सकता है कि नहीं। और एक रिप्लाई आया मिस्टर देवज्योति दास, मेरा भी सेम प्रॉब्लम है। मिस्टर अवनीश के आर ने बोला मोबाइल से वैलिडेट नहीं होगा भाई जी, मोबाइल से करने का तरीका बताइए। उनका रिप्लाई में मिस्टर चेतन ने बोला है हाँ भाई मोबाइल से कैसे करे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम लोगों का जो प्रॉब्लम है मोबाइल से कैसे digital signature को वेरिफिकेशन करना है वो जानना है, ठीक है। तो आज का जो वीडियो है वो कम्प्लीटली आप आपका मोबाइल यानी android phone से कैसे digital signature को वेरिफिकेशन करेंगे उसका पूरा जानकारी मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। तो दोस्तों जो tricks मैंने बताने वाला हूँ ये हंड्रेड परसेंट working tricks है, इसमें कोई भी आपका प्रॉब्लम नहीं होगा। दो से तीन मिनट का अंदर आपने वेरिफिकेशन कर पाएंगे। तो पूरा वीडियो को आप लास्ट तक देखते जाइए। तो दोस्तों ये जो tricks है ये सिर्फ e pan card के लिए नहीं है, अपने e pan card या ई adhar card या कोई भी डॉक्यूमेंट्स जहाँ पर digital signature रहता है उसको आप मोबाइल से बहुत ही कम टाइम में उसको वेरिफिकेशन कर पाएंगे। तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक देखते जाइए। तो दोस्तों बहुत मेहनत करके ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आपसे मेरा सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा वीडियो को देख रहा है और मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका दोस्त के साथ वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। तो चलो उन शुरू करा जाए। तो आपने आपका मोबाइल से प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए और सर्च कीजिए फॉक्सिट एडिटर। जो स्क्रीन पर आपने देख रहा है इस एप्लीकेशन को आप सर्च कीजिए और सर्च करने के बाद आप इसको इंस्टॉल कीजिए। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, आप थोड़ा सा वेट कीजिए, इसको इंस्टॉल होने दीजिए। और जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको इधर ओपन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो ओपन करने के बाद आपको सामने ऐसे कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। तो आपको राइट साइड स्लाइड करना पड़ेगा। तो आप धीरे धीरे इसको स्लाइड करते जाइए और अभी आपको स्टार्ट पे क्लिक करना पड़ेगा और अभी आपको अलाउ पे क्लिक करना पड़ेगा। तो अभी आपको क्रिएट pdf बोल के एक पॉपअप विंडो आएगा, तो इसको आपको क्लोज कर देना पड़ेगा। तो क्लोज करने के बाद आपका मोबाइल में जितना सारा pdf है उसका लिस्ट आपका सामने आ जाएगा। तो यहाँ से आप चूज कर लीजिए उस डॉक्यूमेंट्स को जहाँ पर digital signature किया हुआ है और उसको आपको वेरिफिकेशन करना है। और अगर आपको यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो ऊपर में जो सर्च का बटन आपको दिखाई दे रहा है इसमें आप क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद जो डॉक्यूमेंट्स का नेम है उसको इधर टाइप कर दीजिए। तो मैंने e pan card का digital signature को वेरिफिकेशन करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ से जो मेरा डॉक्यूमेंट्स है e pan card का, तो उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड डॉक्यूमेंट्स है, तो जो पासवर्ड है उसको मैंने एंटर करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद वो डॉक्यूमेंट्स ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी आपको स्क्रीन पर डॉक्यूमेंट्स दिखाई दे रहा है और राइट साइड में आपको जहाँ पर digital signature किया हुआ है वहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है। तो आपको अभी क्या करना पड़ेगा, सिंपली उस क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका सामने दो ऑप्शन आएगा, वेरीफाई सिग्नेचर कैंसिल, तो आपको वेरीफाई सिग्नेचर पर क्लिक करना पड़ेगा। तो उसमें आप क्लिक कर दीजिए और जैसे क्लिक करेंगे तो आपका सामने लॉगिन के लिए ये पेज ओपन हो जाएगा। तो आप नया यूजर है इसलिए आपको पहले साइन अप करना पड़ेगा। तो आप देखिए साइन इन का नीचे एक sign up for a Foxit ID आपको एक लिंक दिखाई दे रहा है, तो इसमें आप क्लिक कीजिए। तो जैसे आप साइन अप पर क्लिक करेंगे तो आपका सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। फर्स्ट बॉक्स में आपको ईमेल आईडी को एंटर करना पड़ेगा। दोस्तों ध्यान दीजिए, जो ईमेल आईडी आपका मोबाइल पे अभी लॉगिन किया हुआ है उसी ईमेल आईडी को आप डालिए, क्योंकि आपका ईमेल आईडी को वेरिफिकेशन करने के लिए एक लिंक भेजा जाएगा जिसमें आपको क्लिक करके ईमेल आईडी को वेरिफिकेशन करना है। तो इसीलिए जो ईमेल आईडी आपका मोबाइल पे लॉगिन किया हुआ है उसी ईमेल आईडी को आप इधर एंटर कीजिए और नीचे पासवर्ड में आप एक पासवर्ड डाल दीजिए। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये पासवर्ड आपका ईमेल आईडी का पासवर्ड नहीं है। इसमें आप कोई भी आपका पसंदीदा एक पासवर्ड डाल दीजिए जो फॉक्सिट का लॉगिन के लिए आपको लगेगा, ठीक है। और उसके नीचे आपका जो नेम है उसको आप डाल दीजिए और उसके बाद आप साइन अप पर क्लिक कर दीजिए। और जैसे आप साइन अप पर क्लिक कर देंगे तो रजिस्ट्रेशन सक्सेस आपका सामने दिखाई देगा और आपका ईमेल पे एक लिंक भेजा जाएगा। तो मैंने एक बार ईमेल पर चेक करता हूँ कि कोई वेरिफिकेशन लिंक आया कि नहीं आया। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, फॉक्सिट pdf कनेक्टेड से एक मेल आया है और उसमें एक लिंक दिया गया है वेरिफिकेशन के लिए। तो इसमें आपको सिंपली क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ से ओपन विथ क्रोम को चूज करना पड़ेगा। इसको चूज कर लीजिए और आपका सामने दिखाई देगा सक्सेसफुल वेरिफिकेशन। तो आपका अकाउंट वेरीफाई हो गया है। तो आपने फिर फॉक्सिट एप्लीकेशन को ओपन कीजिए और यहाँ से वेरीफाई सिग्नेचर पर फिर क्लिक कीजिए। तो आपका सामने साइन इन करने के लिए जो पेज आएगा इसमें आपने जो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला था उसको एंटर कीजिए और साइन इन पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे आप साइन इन पर क्लिक कर देंगे तो आपका सामने एक पॉपअप विंडो आएगा। तो यहाँ से आप सेवन डे फ्री ट्रायल को सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और थोड़ा सा वेट कीजिए तो देखिए आपका सामने पॉपअप मैसेज आ गया है वेरिफिकेशन रिजल्ट, यानी आपका जो digital signature है उसका वेरिफिकेशन रिजल्ट आपका स्क्रीन पर अभी दिखाई देगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि सिग्नेचर वैलिड शो कर रहा है और नीचे जहाँ पर क्वेश्चन मार्क था वहाँ पर टिक मार्क आ गया है, ठीक है। तो दोस्तों अभी आप इस डॉक्यूमेंट्स को कोई भी जगह पे यूज कर सकता है। तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thanks for watching.